Hey guys, welcome back to my channel TechPandaWeb और मैं हूं आपका दोस्त राना। दोस्तों, जैसा कि कल की वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि आज थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2020 दोपहर के 12 बजे के बाद IRCTC का वेबसाइट अपग्रेड हो जाएगा, कुछ चेंजेस इसमें होने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और जानते हैं कि अब कैसा IRCTC का वेबसाइट हो गया, क्या-क्या चेंजेस हुआ है। तो फर्स्ट टाइम मैं भी लॉगिन करने जा रहा हूँ और यहाँ पे देखते हैं कि किस तरीके का बदलाव है और किस तरीके का अब आपको IRCTC website देखने को मिलता है। तो यहाँ पे IRCTC website का जो लिंक है उसे मैंने सेव कर रखा है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो अलर्ट पहले जो आता था नॉर्मल सेम वैसे ही आया है। बाकी का जो होम पेज है इसको बिल्कुल भी पूरा का पूरा चेंज कर दिया गया है। जो आप लुक देख सकते हैं, टेक्स्ट का जो था, पिक्चर्स थे यहाँ पे जो फॉर्म फिल करने के लिए होता था वो भी चेंज कर दिया गया है। यहाँ पे डायरेक्ट पीएनआर स्टेटस है, चार्ट वैकेंसी है और बिल्कुल भी ये टोटली ये चेंज हो गया है, काफ़ी हद तक बिल्कुल चेंज हो गया है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए लॉगिन करके जानते हैं। जब आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हिस्ट्री यहाँ पे आपको शो कर रहा है। जैसे मैंने अभी सर्च किया था न्यू दिल्ली से कोडरमा, तो यहाँ पे ये आ गया ऑटोमेटिक। डेट के लिए आपके पास आ गया, डेट भी आप नॉर्मली जो फिल करते थे। और उसके बाद जो चेंजेस है जनरल, ये करिए आप यहीं पे सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको कौन से चाहिए, जनरल चाहिए, तत्काल चाहिए। तो यहाँ पे मैं जनरल क्लिक कर दे रहा हूँ और यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं। इससे पहले अगर आप लॉगिन करना चाहें तो ऊपर यहाँ पे बटन दिया हुआ है लॉगिन का, यहाँ से आप लॉगिन कर सकते हैं। रजिस्टर करना चाहें तो रजिस्टर कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट अस है, आस्क दिशा है, अलर्ट, बाकी सारी चीज़ें सेम ही हैं, बट थोड़ा सा लुक इनका चेंज किया गया है। जो होम पेज में इससे ज़्यादा तो और कुछ चेंजेस नहीं दिख रहे हैं यहाँ पे। लिंक आधार कार्ड है, ये सारी चीज़ें। तो हम लोग लॉगिन कर लेते हैं पहले। तो दोस्तों लॉगिन करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपके पास फॉर्म आ गया। बुक टिकट अगर आपको करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके राइट साइड में अगर आप देखेंगे तो आपकी जो अपकमिंग जर्नी है उसकी भी डिटेल यहाँ पे हाईलाइट करके यहाँ पे शो कर रहा है कि आपकी जो अपकमिंग जर्नी कौन सी है। यहाँ पे मेरी Howrah new Delhi special train है, थर्ड जैन 2021 की जर्नी यहाँ पे मैंने बुक कर रखी है। तो यहाँ पे सारा कुछ शो कर दिया और लास्ट ट्रांजैक्शन डिटेल सारा का सारा आपको एक ही पेज पे मिल जा रहा है कि अगर आप टिकट बुक करना चाहते हैं तो इधर से आप टिकट बुक कर सकते हैं। साथ में अपकमिंग जर्नी की भी डिटेल आपको यहाँ पे शो कर दिया जा रहा है कि आपकी अपकमिंग जर्नी कौन सी है, लास्ट ट्रांजैक्शन डिटेल भी क्या है, फेल हुआ था या सक्सेस हुआ था, रिफंड आपको मिला या ना मिला, ये सारी चीज़ें यहीं पे आपको शो कर दिया जा रहा है। तो काफ़ी अच्छी चीज़ है दोस्तों, काफ़ी अच्छा यहाँ पे है कि आपको चीज़ें सर्च नहीं करना पड़ेगा, आपको सारी चीज़ें एक ही पेज पे मिल जा रहा है। उसके बाद हम लोग सर्च करके देखते हैं ट्रेन बुकिंग का स्टेटस क्या है, किस तरीके से बुक होता है।
तो जैसे मैंने यहाँ पे नेक्स्ट किया तो आप देख सकते हैं ये भी पेज बिल्कुल भी चेंज हो चुका है, काफ़ी बिल्कुल कलरफुल इसको कर दिया गया है और देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव है। पहले का पेज था काफ़ी सिंपल है। यहाँ पे सारी ट्रेनों की डिटेल आप देख सकते हैं। यहाँ पे थर्ड एसी में अवेलेबल है, कितना कॉस्ट है वो भी दिखा रहा है, सेकंड एसी का कॉस्ट क्या है, फर्स्ट एसी का कॉस्ट क्या है, ये सारी चीज़ें। तो अगर आपको बुक करना है तो आप किसी भी क्लास पे बुक कीजिए, क्लिक करने के बाद बुक नाउ का आ जाएगा, अदर डेट के लिए भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं और बुक नाउ पे आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। और I have read the healthy advisory, I agree पे क्लिक करने के बाद अब आ गया ये पेज बुक नाउ का। टोटल फेयर दिखा दिया यहाँ पे और ट्रेन की डिटेल न्यू दिल्ली से कोडरमा जंक्शन के लिए है। One minute and seven second और डिटेल ये form, passenger detail. Passenger detail में एक और अच्छी चीज़ मुझे यहाँ पे देखने को मिली कि जो मेरा मास्टर रिकॉर्ड होता था, जो हम लोग वहाँ पे मास्टर नेम सेव करते, वो क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे डिटेल आ गया। तो अगर आपने सेव कर रखा है तो आप डायरेक्ट आपको फिल करने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे फैच करवाने की ज़रूरत नहीं। जैसे आप क्लिक कर पैसेंजर डिटेल के टैब पे आपको यहाँ पे सारी चीज़ें शो कर जाएगी। उसके बाद डेस्टिनेशन एड्रेस, जैसा कि अभी कोविड नाइन्टीन के कारण यहाँ पे आपको फिल करना पड़ रहा है, तो वो भी सेम आपको यहाँ पे फिल करना है। कुछ नहीं बदला है इस पेज में, बस लुक एंड फील यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। जो यहाँ पे डिज़ाइन है उसमें मॉडिफिकेशन किया गया है। स्पीड का मैं अभी नहीं कह सकता कि किस तरीके की स्पीड है, क्योंकि स्पीड आपको तत्काल टिकट के टाइम में ही पता चलेगा कि क्या स्पीड है, पहले से बेटर है या नहीं है, हैंग कर या नहीं कर रहा है, क्योंकि उसी टाइम सबसे ज़्यादा IRCTC के वेबसाइट पे ट्रैफिक स्टार्ट हो जाता है। अदर प्रेफरेंस, ये आप यहाँ पे कोच आईडी फिल सकते हैं, book only, confirm berth allotted, ये सारी चीज़ें सेम फॉर्म है, बस लुक डिज़ाइन चेंज किया गया है। पेमेंट मोड में भी कुछ वैसा चेंज नहीं देखने को मिल रहा है। दो ऑप्शन पहले भी थे और अभी भी है, पेमेंट थ्रू भीम यूपीआई और payment through credit card, debit card, net banking. तो सारा कुछ लग वैसा ही है, लुक फील डिज़ाइन को चेंज किया गया है। और स्पीड के लिए जैसे कहा गया था तो वो अब तत्काल टिकट के टाइम में ही पता चलेगा। हाँ, यूजर पर्सनलाइजेशन पे जो कहा गया था कि उसे चेंज किया जाएगा तो उसको चेंज किया गया है। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे चेंज कर दिया गया है और पर्सनलाइजेशन पे काम किया गया है। काफ़ी अच्छा है, बेटर, क्योंकि फॉर्म फिल करते समय मैंने देखा ऑटोमेटिक वहाँ पे मास्टर नेम रिकॉर्ड आ गया था। और कंटिन्यू अगर आप करते हैं तो क्या पूछ रहा है, मैंने फॉर्म, अच्छा मैंने फॉर्म नहीं फिल किया है तो उसकी वजह से वो एरर दे दे रहा है। यहाँ पे जैसे कि बताया गया था कि पैसेंजर का मोबाइल नंबर आपको सही सही डालना है, तो उसके यहाँ पे बॉक्स डाल दिया है। पहले ऑटोमेटिक जो पुराना होता था वही फैच करता था, लेकिन अब आपको यहाँ पे पैसेंजर का नया मोबाइल नंबर यहाँ पे हर एक बार आपको नया डालना होगा। तो यहाँ पे हम मोबाइल नंबर यहाँ पे अपना एंटर कर देते हैं। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद जब कंटिन्यू पे मैं इस पर देखता हूँ तो हाँ, सारी चीज़ें हो गई हैं और कुछ भी यहाँ पे मिस्टेक नहीं किया है मैंने। तो आप देख सकते हैं new new Delhi special train है ज़ीरो टू एट टू फोर और टाइमिंग रिव्यू जरा आप कर सकते हैं और जो पैसेंजर डिटेल है वो भी है और मेल, इस मेल पे मेरी टिकट कंफर्म होने के बाद सेंड कर दिया जाएगा। और रिव्यू करने के बाद यहाँ पे जो कैप्चा का ऑप्शन था, कैप्चा मैंने फिल कर दिया। और इसके बाद ये सारा का कुछ पेमेंट ऑप्शन आ गया है, I R C T C I pay, multiple bank payment service, net banking का ऑप्शन यहाँ पे आ गया। सारे बैंकों की डिटेल, तो जो भी आपके पास बैंक है उससे आप पे कर सकते हैं। अब ये तो पता नहीं आपका बैंक यहाँ पे अवेलेबल होगा या नहीं होगा। मेरा H D F C bank है, H D F C bank तो मुझे दिखा नहीं यहाँ पे। तो इस तरीके से आप लोगों ने देखा जो बताया गया था, I R C T C website को चेंज किया गया है, अपग्रेड किया गया है। तो ये अपग्रेड है जैसे कि अभी आप लोगों को मैंने दिखाया। तो जब आप अब बुक करने के लिए जाएंगे तो आपको बिल्कुल इस तरीके का देखने को मिलेगा I R C T C website. अब तक जो आप बुक कर रहे थे उसका लुक थोड़ा चेंज था, डिज़ाइन चेंज था, बट जो अब नया है उसमें आपको जिस तरीके से मैंने दिखाया काफ़ी चीज़ें यहाँ पे नई चीज़ें ऐड की गई है, जैसे कि हिस्ट्री यहाँ पे आपकी जो ट्रेन जर्नी है वो यहीं पे होम पेज पे ही दिखा देगा, नेक्स्ट ट्रेन जर्नी कौन सी है वो सारी चीज़ें। तो काफ़ी अच्छी चीज़ है, इसे देखते हैं, ट्राई करते हैं। अपकमिंग जर्नी यहाँ पे देखिए जैसा पॉपअप यहाँ पे आ गया, तो अच्छी चीज़ है, ट्राई करते हैं, देखते हैं इसमें किस तरीके का एक्सपीरियंस हमें देखने को मिलता है। तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा इस नए वेबसाइट को लेकर के IRCTC का जो अपडेट हुआ है उसको लेकर के आपकी क्या राय है। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। एक अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching.